ये सूत रुपदेश का नाम है दहर बच्चा के बारे में बताया गया सुत्र उसमें भगवान बुद्ध रावास्ति में जेतन आश्रम में विराजमान थे उसी दिन कोसर राजा भगवान बुद्ध के पास आके नमन करके एक और बैठ गया बैठ कर भगवान बुद्ध जी से पूछा ततागत भगवान बुद्ध जी भी अनुत्र सम्मा संबुद्धत को ततागत भगवान बुद्ध जी अपने को दिकाता है क्या इदर रख दिचे ततागत भगवान बुद्ध जी भी दिकाते हैं क्या कि हम अनुत्र सम्मा संबुद्धत को प्राप्त किया है अगर कोई भी सम्मा संबुद्धत को प्राप्त करने के बारें बात किया तो सिर्फ मेरे बारें बात करता है और कोई संसार में नहीं है कोई भी अगर बोल दिया तो सही डंग से जिन्होंने उत्तम सम्मा संबुद्धत को प्राप्त कर चुका है प्राप्त किये हैं वो मेरे बारें बोल रहा है क्योंकि महाराज मैं ही उत्तम सम्मा संबुद्धत को प्राप्त किया हूं ततागत भगवान बुर्दजी लेकिन समाज में एसक गुरु लोग हैं बहुत स्रावक हैं, शिश्य हैं, बहुत फेमस हैं अनुयाई बहुत से लाकों लाक अनुयाई पुरा हर जगा प्रसिद्ध हैं, फेमस हैं अलग-अलब प्रकार की बात बताते रहता है एसा श्रवन ब्रात्मन लोग समाज में हैं जैसे में पूर्न कसप, मक्खली गोसाल, निगंठ नातपुत, संजे बेलाठिपुत, पाकुद कच्चायन, अजित केस्त कंबल एसे लोग, ये लोग से अगर कोई आके पूचेगा तो आप लोग अनुत्तर सम्मा संबुद्धात्यों को प्राप्त किये हैं आप सारे लोग सर्रग्यानी बने हैं, आप सभी लोग सब कुछ देख लिये हैं, सब कुछ जान गएं, सब कुछ प्राप्त किये हैं, सब कुछ से मुश्त हो गए हैं आप लोग सम्मा संबुद्धत्य को प्राप्त की एसे पूछेंगे तो उन लोग भी प्रतीग्ण नहीं दे पाता है उन लोग भी बताते हैं उन लोग भी नहीं बता पाता है मैं सम्मा संबुद्धत्य प्राप्त किया हूँ क्यूँ? इतना गहरी शब्द है सम्मा संबुद्धत्य सबी लोग उसी सब्द से डरता है डरता है मतला उतना बहुत गहर है तोड़ा आगे में चला गया है वो ऐसा सब्द को इस्तमाल जल्दी नहीं करता है सबी लोग कोई सब्द लेता नहीं जल्दी नोमे कहता है हम लोग ज्यानी है लेकिन सम्मा संबुद्धत्य सब्द कोई नहीं लेता है किसी को नहीं ले पाता है महाराज बोलता है लेकिन तता अगर आप तो बच्चा है अभी भी आप बच्चा है आप चीवर भी पेहन के उतना समय नहीं है चीवर पेहन के पे भी नाया है आप इसके बाद फिर भी आप कहते हैं हम सम्मा संबुद्ध है किसए को अगर सम्मा संबुत कहँगए तो मेरे बारे में बोल रहा है एसे अप में आडार की कहता है बाकी लोगों को ऐसा कहने का हिम्मद भी नहीं है लेकिन आप कहते हैं सम्मा संबुत दत है फ्राब कीए है तो आफ लेकिन आप अबटा बच्चा है बच्चा मतलब जावान, जावान मतलब उम्र समय 35 साल था, चीवर पहन के भी उतना समय नहीं है बगवान बुद, इसके बाद बगवान बुद बता रहे हैं महाराज, बच्चा समझ के अपमान नहीं करने वाले, बच्चा समझ के बदनाम नहीं करने वाले चार लोग हैं, उनलों को बच्चा समझ के अभी कुछ नहीं कहना है, वो कोनिक उन्यन महाराज, राज वानसिक, राज कुमार को कभी अपमान नहीं करने चाहिए, बदनाम नहीं करने चाहिए, राज कुमार को, महाराज जहरिला साफ का बच्चा को भी बदनाम नहीं करना चाहिए तांग नहीं करना चाहिए अपमान नहीं करना चाहिए पुन्यवन महाराज आग को भी अपमान नहीं करना चाहिए तांग नहीं करना चाहिए आग के साथ खेलना नहीं चाहिए पुन्यन महाराज भिक्षु को भी ये चोटा भिक्षु है भिक्षु मतला बनते जी ये चोटा भिक्षु है एस समाझ के आपमान नहीं करना चाहिए महाराज ये चार लोगों को किन को किन को राज कुमार, जहरिला साब, आग, बिक्षु लोग, ए लोगों को खबी अपमान, थांग, बदनाम नहीं करना चाहिए। उसको कभी कोई थांग नहीं करते हैं, आपमान, बदनाम नहीं करते हैं। उसको छोड़ेगा? नहीं, इसलिए एक अभी भी राज कुमार के साथ ठाकराना नहीं चाहिए। थाथा कोई गाव में या जंगल में साप दिकाई देता है। उसको बच्चा समाज के अपमान तांग बदनाम नहीं करना चाहिए। बहुत खतरनाक साप है, बहुत गुसस रहते हैं लोग। अगर उनलुक गुस आ गया तो जो अपमान किया है, तांग किया है, वही इस्त्रिया पुस को खोज के आता है। जिस गाउं में होगा उसी गाउं तक खोज-खोज के आता है कहा है मेरा दुश्मन कहा है जो मुझे तंकिया वो कहा है खोज-खोज के आता है आकर के काट लेता है इसलिए अपना जीवन को बचाने के लिए लोग कभी भी जहरिला साप का बाचा चोटा होगा लेकिन थांग नहीं करता है, खस्ट नहीं देते हैं बहुत सारी चीज जलाने वाले आग है एसा आग कोई मज़ा थांग नहीं करते हैं आग के साथ, आगर कोई आग के साथ खेलने जाएगा तो वो चोटा सा आग तुरंथ फैल जाता है फैलने के बाद वो मूर्क इस्त्रिया फुरुसक फुरा जला देता है इसलिए आग के साथ ठकराना नहीं चाहिए जो कोई सीलवान बिख्शु है गुन धरम से तेज अश्वी है अपना गुन धरम की बाल से जो कुछ गंदगी है गुन धरम की बाल से गंदगी को जला दिया तो उसको कभी बच्चा नहीं होता है यान की वो ब्रह्मचारी है उसके पास कभी गाई बहिश नहीं होता है धन सामपत्ती नहीं मिलता है नहीं मिस्टेक हो गया एक बिक्षु है वो गुन धरम वाले हैं सील सुरक्षा करता है एसा बिक्षु को अगर कोई ढाटेगा तो कोई बदनाम करेगा तो ठांकिया तो भगवान गुतने बताया उसी फारिवारे फिर बाच्चा जनम नहीं लेता है गाई बहिश मर जाता है अपना संपत्ती दिहरे दिरे कतम हो जाता है अगर बुद्धिमान लोग अपना खल्यान के बारे में सोचते हैं अगर बुद्धिमान लोग अपना खल्यान फाइदे के बारे में सोचेगा तो साप को और आग को और राजवान सिक कुमार को राजकुमार को सीलवान बिक्ष को ये चारों को इज़त से संदग करता है ये चारों के साथ खेलने नहीं जाता है एसे बोलने के बाद ये किस ने बताया तो बागवान बुद्धि ने बताया तो उसके एक भी शब्द है क्या गलत नहीं एक शब्द भी नहीं है बागवान बुद्ध को बताया कोसर राज बागवान बुद्धि बहुत सुंदर है बहुत आसचर है हम तो सीख गया मुझे माफ कीजी आस से में मरने दम तक आप की शर्म में जाता हूं दर्म की शर्म में जाता हूं संग की शर्म में जाता ह सुन्दर है न हम लोग को याद है स्री लांका में भी कोई-कोई लोग होता है बानते लोग को बहुत डाटते हैं पूरा फरिवार फागल हो जाता है अगर डाट सुनने वाले बानते जिस इलवान है तो गुंधरम है तो पुरा परिवार फागर हो जाता है जो डाटता हो तो उससे दुगना पागर नहीं है इसलिए ऐसे हुआ है इसलिए समार के रहना चाहिए ये चार लोगों से राज कुमार अभी नहीं बागी लोग बागी चीज तो है रागी दीए जैसे हुआ है इसलिए शेखे लाकी नहीं चाहिए समार के शिचेद कुछ तेरगे आद मार गया न अब मुरत आयए बहुत विजित कैता है अब कि यह गर्ला पत्ना में चाहिए राज दो मुरत साण अब्सक्णार क्षाण को जाट मेर्सक्णार को आदे है